हेलो Friends, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। Friends, आठवें महीने में ये आठ बातें आपको ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि आपको नॉर्मल डिलीवरी भी आसानी से होगी और आपकी डिलीवरी एक महीना स्मूथली चल चलती रहेगी और आपको बीच में मिसकैरेज का भी सामना नहीं करना पड़ेगा। तो कौन-कौन सी वो बातें हैं जो कि आपको बिल्कुल ही ख्याल रखना है, चलिए इस video में जानते हैं। और Friends, आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि चैनल अगर आपको अच्छा लगता है, video अगर आपको नॉलेजेबल लगती है, video आपको पसंद आती है तो चैनल को प्लीज़ एक लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा। और कोई भी क्वेरी तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा, उस पर मैं आपके कमेंट पे वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। चलिए video में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं Friends बता दूं कि सबसे पहले आपको आठवें महीने में ज़्यादा गैस वाली चीज़ें को खाना नहीं है। अब तो जो है आ गया विंटर का सीज़न, तो आप क्या करोगे, मटर ज़्यादा खाओगे, इसके बाद फूल गोभी है वो भी ज़्यादा खाओगे, इसके अलावा और भी काफ़ी जो है गैस वाली गैस जो बनाती हैं वो चीज़ें आप ज़्यादा खाओगे, जो कि आपको बिल्कुल नहीं खाने हैं। क्यों नहीं खाने हैं? क्योंकि जब इन सब चीज़ों को आप खाओगे, बहुत ज़्यादा मात्रा में खाओगे, खाना है बट लिमिट में खाना है, और उसमें हींग डालना, अजवाइन डालना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्योंकि ये सारे चीज़ आपके गैस को जो है रिमूव करता है, गैस बनने नहीं देता है। और Friends मैं बताऊं कि अगर आप गैस वाली चीज़ों का इस्तेमाल करोगे तो सबसे पहले तो इस मंथ आपका शिशु हेड डाउन पोजीशन में आने लगता है। तो क्या होता है कि आपका पेट और आपका मलाशय जो है गैस से भरा रहता है, आपकी पोटी साफ नहीं होती है, आपका पेट जो है फूला फूला रहता है, जिससे आपके शिशु को जगह नहीं मिल पाती है, स्पेस नहीं मिलता मिल पाती है हेड डाउन पोजीशन में आने का, जो कि हेड डाउन पोजीशन में आना उसके लिए काफ़ी ज़रूरी होता है, क्योंकि जब शिशु हेड डाउन पोजीशन में आएगा तो ही आपकी नॉर्मल डिलीवरी पॉसिबल होगी, वरना नॉर्मल डिलीवरी पॉसिबल नहीं होने वाली है। तो आपको इस चीज़ का ख्याल करना काफ़ी ज़रूरी है कि सर्दी के मौसम आ गए हैं तो रंग बिरंगे चीज़ें मिल रही हैं, रंग बिरंगे खाने के लिए मिल रहे हैं, तो बहुत उसको दबा के नहीं खाने हैं, नहीं खाने हैं लेकिन बहुत लिमिट में खाने हैं। इसके अलावा Friends, अगर आपका वज़न ज़्यादा है, एट आठवें महीने में अगर आपका वज़न ज़्यादा हो गया है तो आपको जो है तीखा, तला भुना और घी बंद कर देने हैं, क्योंकि जब वज़न ज़्यादा हो जाएगा तो भी आपको नॉर्मल डिलीवरी पॉसिबल नहीं होगी। इस बात को भी आपको ख्याल करना है। तो आप क्या करें कि आठवें मंथ में आप घी ना खा के नौवें मंथ में शुरू करिएगा, जिससे कि आपको नॉर्मल डिलीवरी होने में जो है नॉर्मल डिलीवरी आपकी पॉसिबल हो पाए। क्योंकि कितनी महिलाएं क्या करती हैं कि अरे घी खाने से नॉर्मल डिलीवरी पॉसिबल होती है, चलो बहुत दबा के घी खाया जाए, चाप के घी खाया जाए। इससे क्या होगा कि आपका वज़न बढ़ जाएगा और आपका शिशु उसमें दब जाएगा। जब आपका वज़न बढ़ेगा तो शिशु का वज़न तो बढ़ेगा नहीं। तो इसीलिए बोला जाता है कि आप, आपका वज़न ज़्यादा है तो इसे कम करने की कोशिश करिए। आप लिक्विड फॉर्म ज़्यादा लीजिए, इसके बाद ठोस अनाज थोड़ा कम खाइए।
इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल कीजिए। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको अपनी बॉडी को हाइड्रेट रखना है, डिहाइड्रेट नहीं होने देना है। अब सर्दी का मौसम आ गया तो सबसे पहले आप लोग तो पानी कम पीने लगोगे, तो आपको पानी कम बिल्कुल भी नहीं पीने हैं। सर्दी हो या गर्मी, पानी की मात्रा आपको 10 से 12 गिलास रखने ही रखने हैं। अगर आपको पानी 10 से 12 गिलास नहीं पिया जा रहा है तो उसके लिए आप क्या करें कि आप जो है लिक्विड का इस्तेमाल करिए। लिक्विड में नारियल पानी हो गया, जूस हो गया, छाछ हो गया, दही हो गया, इसके बाद सूप हो गया। अब तो टमाटर के सूप हो गया है, टमाटर का सूप बना लीजिए, पालक का सूप बना लीजिए, बथुआ का सूप बना लीजिए, हर प्रकार के सूप आप बना लीजिए और उसको अपने डाइट में इस्तेमाल करिए। इससे क्या होगा कि पानी भी आपके अंदर भरपूर जाएगा, आपको डिहाइड्रेशन भी नहीं होगा और आपकी बॉडी हाइड्रेट रहेगी। क्योंकि इस समय क्या होता है कि अगर आपके अंदर एमनियोटिक फ्लूइड की कमी हो जाएगी तो आपका शिशु जो है मूव करना बंद कर देगा और उसमें आपका शिशु सूखने लगेगा। तो इस बात को भी आपको ख्याल करना है। कितनी महिलाएं जो है ऐसा आ रहा है समस्या कि महिलाएं पानी कम पी रही हैं, जिससे कि उनको समस्या होने लग रहा है। इसके अलावा फ्रेंड्स, इस मंथ आप थोड़ा एक्टिविटी भी कीजिए, घर के कुछ थोड़ा बहुत काम भी करिए। दिन भर कंबल में घुसे नहीं रहना है आपको, दिन भर बीमारी का बहाना नहीं बना के बैठना है, आपको अपना कुछ एक्टिविटी भी करना है। इस समय एक्टिविटी करेंगी तो आपको नाइन मंथ में नॉर्मल डिलीवरी होने में काफ़ी आपको समस्या नहीं आएगी और काफ़ी जल्दी से नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगी। तो आपको एक्टिविटी में यानी कि हल्का फुल्का वॉकिंग करना है, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का फुल्का, यानी कि जो तेज़ तेज़ कदमों से चलती हैं उसको मना कर रही हूँ मैं, तेज़ तेज़ कदमों से नहीं चलना है आपको। आपको वॉकिंग थर्टी मिनट सुबह, थर्टी मिनट्स आप शाम करना है, लेकिन छोटे छोटे कदम लेके चलना है, तेज़ तेज़ कदमों से आपको वॉकिंग नहीं करना है। आपको इसी मंथ से ब्रीदिंग एक्सरसाइज की प्रैक्टिस कर लेनी है। ब्रीदिंग एक्सरसाइज की प्रैक्टिस करोगे तो उस समय जब आपकी डिलीवरी होने वाली रहेगी तो उस समय ये एक्सरसाइज काफ़ी आपको काम आएगी। डॉक्टर बोलेगा पुश करने के लिए तो आप पुश अच्छे से कर पाओगे। इसके अलावा फ्रेंड्स, इस मंथ आप अच्छे अच्छे धार्मिक किताबें पढ़िए ताकि आपके शिशु को अंदर कुछ नॉलेज हो, कुछ ज्ञान हो, क्योंकि शिशु जो है 80 से 90 परसेंट शिशु का नॉलेज माँ के पेट में, माँ के गर्भ में ही हो जाता है। तो अच्छी अच्छी किताबों किताबें पढ़िए, अच्छी अच्छी बातें करिए, स्ट्रेस आप बिल्कुल भी ना लीजिए। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको आठवें महीने में ना तो ज़्यादा देर तक बैठना है, ना ना तो ज़्यादा देर तक खड़े होना है और ना ही तो तेज़ तेज़ कदमों से आपको चलने हैं। वॉकिंग करना है, छोटे छोटे कदमों से चलना है। घर में अगर चल रही हैं तो छोटे छोटे कदमों से चलना है। तेज़ तेज़ कदमों से अगर आप चलोगे तो इस समय क्या होता है कि आपको डिलीवरी की भी चांस बढ़ जाती है। तो आपको छोटे छोटे कदमों से चलना है। अगर आप ज़बरदस्ती का काम करोगे, अगर आप वज़न उठाओगे, इधर से उधर कोई सामान खिसकाओगे तो भी आपको प्रीमेच्योर डिलीवरी का सामना करना पड़ेगा। इसीलिए इन सारी चीज़ों को आपको मानना ही पड़ेगा। अगर आप देरी से देर से बैठ के कपड़ा वाश करोगे, या फिर देर से बैठ के प्रेस करोगे, खाना बनाओगे खड़े होके ज़्यादा देर से, तो इससे होता क्या है, इससे आपके शिशु पे ग्रेविटी पड़ती है। ग्रेविटी के कारण आपका शिशु नीचे खिसक सकता है, आपका बच्चेदानी का मुंह भी खुल सकता है। तो इन सारे कामों को आपको अवॉइड करने हैं, करने हैं लेकिन बीच में रेस्ट कर कर के करने हैं। इसके अलावा Friends आपको राइट साइड राइट करवट ज़्यादा नहीं सोने हैं। राइट करवट सो, सोने से आपकी जो जो पाचन क्रिया है वो दबती है, यानी कि जो आपका आंत है वो दब जाता है, जिससे कि आपके शिशु की के तरफ न्यूट्रिशन ऑक्सीजन थोड़ा कम पहुंचता है। तो इसको भी ख्याल करना है कि आपको लेफ्ट साइड ज़्यादा से ज़्यादा सोना है, ना तो आपको आपके पेट के बल सोना है और ना तो आपके पी, आपको पीठ के बल सोना है, करवट सोना है, लेकिन लेफ्ट साइड से ज़्यादा से ज़्यादा सोना है, राइट साइड में थोड़ा कम सोना है। इस बात को भी आपको ख्याल रखना है, नहीं तो आपके शिशु को न्यूट्रिशन अच्छे से और ऑक्सीजन नहीं मिलेगा, आपकी शिशु की साँसें अब रुक रुकने मतलब रुकने लगेगी। तो इस बात को आपको ख्याल रखना काफ़ी ज़रूरी है। इसके अलावा Friends आपको आठवें महीने में मैंने बताया कि आपको वॉकिंग करना, सीढ़ियों पे चढ़ना उतरना और आपको धीरे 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 हर काम करना चाहिए, जिससे कि आपके शिशु का जो इस समय हेड डाउन करने का पोजीशन है वो आपका शिशु हेड डाउन पोजीशन में आ जाए, आज जिससे कि आपको नॉर्मल डिलीवरी होने में कोई दिक्कत नहीं हो। इसके अलावा Friends आपको अपना डाइट बैलेंस लेना है और डाइट आपको न्यूट्रिशन प्रोटीन आपके डाइट में होना ही होना चाहिए, जो कि मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। ये बात आपको भली भांति पता है कि आपको क्या करना है। बाहर के चिप्स, कुरकुरे, नमकीन, समोसे, चाट, पकौड़े, इन सारी चीज़ों को बिल्कुल अवॉइड करना है। आपको डाइट बैलेंस लेना है, प्रोटीन युक्त लेना है और पौष्टिक आपको खाना खाना है, जो घर में बनाया है वही खाना है। ठंडा पानी बिल्कुल नहीं पीने हैं। अगर ठंडा पानी पियोगे तो आपकी मांसपेशियां सिकुड़ जाएगी और आपको गर्म पानी पीना है, जिससे कि आपकी मांसपेशियां लचीली हो। और इस समय आपको फॉल्स लेबर पेन आना शुरू हो जाएगा, तो ये भी आपको परेशान करेगा। तो इससे आपको परेशान नहीं होना है। बार बार आपको हॉस्पिटल के और डॉक्टर के चक्कर नहीं लगाने हैं। आप अपना पोजीशन चेंज करके देखिए, आपको क्या होगा कि आपकी पोजीशन चेंज करते ही आपको फॉल्स लेबर पेन ख़त्म हो जाएंगे। जब आपको कभी भी ऐसा महसूस हो कि बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, दर्द के साथ स्पोर्टिंग हो रही है, ब्लीडिंग हो रही है या फिर म्यूकस प्लग निकल रहे हैं, तो ये डिलीवरी का लक्षण होता है और आपको हॉस्पिटल जाना चाहिए। तो I hope कि Friends कि आपको अब समझ में आ गए होंगे कि आपको कौन-कौन से क्या-क्या काम नहीं करने हैं, क्या-क्या काम करने हैं। तो एक बार मैं फिर से आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले video में। Thank you for watching, bye bye, take care, धन्यवाद, गॉड ब्लेस you.